नवश्कार, आपने geometry box तो बहुत देखे हो, geometry box में से scale, d, प्रकार, इन चीज़ों का तो बच्चे आम तोर पर बहुत जादा प्रयोग करते हैं, लेकिन geometry में जो set square हैं, उसका प्रयोग अक्सर विद्यार्थी नहीं करते हैं। आज हम एक छोटी से activity से ये देखेंगे कि set square की मदद से हम किस प्रकार से गणित के कोण बना सकते हैं। जैसा कि इस एक छोटी से चार्ट में आप देख सकते हैं, हमने set square को विभिन विभिन प्रकार से जोड़कर अलग-अलग कोण बनाये हैं। मैं अपने साथी से request करूँगा कि यहाँ पर zoom करके हमारे विद्यारतियों को दिखाएं। हमने यहाँ पर set square को इस प्रकार से जोड़कर कि इसकी lens इधर और इसकी जो markings है इस प्रकार से हो। इस प्रकार से जोड़ने से हमने यह देखा कि यदि हम set square को इस प्रकार से जोड़े तो यह है 135 डिगरी का कोण बनता है। इस set square में naturally पहले से ही यह जो कोण है यह 45 डिगरी का बना रहता है। दो set square को यदि एक जुसरे के बिलकुल बराबर रग दिया जाए तो यह है एक straight angle यानि की 180 डिगरी का कोण भी बनता है। यह नीचे यदि इन set square को इस प्रकार से रखा जाए तो यहां हम 75 डिगरी का कोण देख पा रहे हैं। किसी भी set square में सम कोण को असानी से ढूंडा जा सकता है। इसी प्रकार हमने यह देखा कि इनी दो set square के जोड़ों को अलग अलग तरीके से जोडने पर हम 150 डिगरी का कोण, 120 डिगरी का कोण, 30 डिगरी का कोण और 75 डिगरी का कोण प्राक्त कर सकते हैं। देखा आपने, जो set square हम कभी प्रयोग में भी नहीं लाते, उन्हें यदि हम आपस में अलग अलग तरीके से जोड़ें। तो हम गड़िक के बहुत सारे कोण बना सकते हैं। आप भी घर बैठे, set square लीजिए, उन्हें अलग अलग प्रकार से जोड़ कर देखिए कि कौन कौन से माप के कौन बनाए जा सकते हैं। देंते हैं।